नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज हम लोग देखेंगे छोटा छोटा कुछ टिप्स देखेंगे जो CUBASE 10 में मिलता है। CUBASE 10 में कुछ कुछ जगह चेंज कर दिया है, मतलब फाइव और टेन का डिफरेंस बहुत ही ज़्यादा है। तो टेन में मेन प्रॉब्लम, पहला वाला जो प्रॉब्लम है NOISE GATE कैसे करते हैं। तो NOISE GATE तो इसका ऊपर बहुत दिन से ही हमारा एक स्टूडेंट मैसेज कर रहा है और इसमें हमारा चैनल में भी वो दिए है, मतलब उसका जानकारी देने के लिए बोला है। तो देखिए NOISE GATE कौन सा जगह से करते हैं, तो हम पहले उसके ऊपर जाते हैं। इसको हम, ये हमारा एक गाना है, हम ही गाया है, तो इसको थोड़ा सा हम इसको लूप बना लेते हैं, नहीं तो इसको पी प्रेस करके इसको लूप बना लेते हैं, ठीक है। तो देखिए एक आवाज़ जो है, जो हम टेक लिए है, तो एक नॉइज़ है उसका साथ साथ, मतलब जब गाना चलेगा तो उसका साथ साथ एक नॉइज़ घुसा हुआ है, जो नॉइज़ को हम लोगों को रिमूव करना पड़ेगा।
चलते चलते मेरे ये गीत याद रख।
देखिए इधर नॉइज़ है, गा करके एक नॉइज़ हो रहा है। तो ये जो नॉइज़ के बारे में ये भी हम बोलेंगे, पहले हम बोल दे रहे हैं किधर से मिलता है। देखिए हम लोग जब ई बटन को प्रेस करते हैं, ई बटन में ये जो GATE है ना, ये GATE बाय डिफ़ॉल्ट अनलोडेड होता है, मतलब लोड लोडिंग नहीं होता है, जस्ट ओनली EQ रहता है और बाकी compressor, GATE, टूल्स, सेट और लिमिटर ये सब ये लोडेड नहीं होता है। तो ये लोड करने के लिए इसको थोड़ा सा इधर से NOISE GATE करना पड़ेगा। तो NOISE GATE जगह मिल गया। तो NOISE GATE में हम लोग उधर जो आ, मतलब CUBASE 5 में नहीं तो Nuendo में हम लोग करते थे किस टाइप का, जैसे कि minus thirty seven, minus thirty eight, minus thirty nine इस टाइप का कुछ हम उस टाइम में करते थे। तो इधर भी हम लोग कर सकते हैं। तो इसका थ्रेशोल्ड जो है हम लोग थोड़ा इसको कम करके ऐसा टाइप का थ्रेशोल्ड बनाना पड़ेगा जैसे कि प्रॉब्लम ना हो, मतलब थ्रेशोल्ड अगर ज़्यादा ज़्यादा होगा तो क्या होगा, वॉइस कट जाएगा। और थ्रेशोल्ड थोड़ा सा forty to thirty, thirty nine, forty इस टाइप का अगर जाएगा तो ठीक है। हम लोग इसको थोड़ा थर्टी एट में रखते हैं, थर्टी एट में रखते हैं। और बाकी जो रिलीज़ है इसको, इसको एकदम रिमूव कर, रिमूव नहीं है, पूरा पूरा ज़ीरो कर देता है। बाकी अटैक जो है इसको भी ज़ीरो कर देता है। रेंज इसको, इसको भी कुछ रेंज बढ़ाने का हम लोगों को ज़रूरत नहीं है। और बाकी जो है ये दूसरा, दूसरा पार्ट है, ये दूसरा पार्ट में हम बोलेंगे क्योंकि ये, ये थोड़ा एक्स्ट्रा है, मतलब जैसे कि अ, अगर नॉइस रहेगा तो कितना देर तक वो चलेगा। इसका अटैकिंग, अटैकिंग मतलब क्या होता है, कोई एक हम लोग हेलो बोल दिया, हेलो कितना दूर देर तक रहेगा, तो ये और, और एक होता है अटैकिंग जो हम लोग जो keyboard बजाते हैं वो keyboard जब प्रेस करते हैं, जब छोड़ देता है तब साउंड आता है, तो इसको अटैकिंग बोलता है। तो आ, मतलब आफ्टर इफेक्ट बोल सकते हैं हम लोग, कोई काम करने का बाद का जो इफेक्ट होता है वो, वो अटैक बोलता है। और रेंज क्या है उसका साथ ए एफ बोल के जो नीचे में जो है उसका बारे में हम बाद में बोलेंगे। तो ये NOISE GATE करने का बाद अगर हम लोग चलाएंगे तो ये NOISE GATE लोड हो गया। तो नॉर्मली क्या है, इसमें अगर हम लोग देखेंगे तो इसमें नॉइज़ चला जाएगा,
चलते चलते मेरे ये गीत याद रखना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना।
देखिए चला गया, गा करके जो आवाज़ हो रहा था पूरा चला गया। तो ये है NOISE GATE इधर से दिया हुआ है। नॉर्मली हम लोग ये छोटा सा ये क्वेश्चन था तो हम एक्चुअली CUBASE 10 के ऊपर TUTORIAL नहीं दिया था। इधर बहुत सारा प्रॉब्लम का साथ हम लोगों को गुजरना पड़ रहा है, बेसिकली वेदर का वजह से और इंटरनेट का वजह से प्रॉब्लम हो रहा है। तो अभी थोड़ा कुछ स्टेबल हुआ है, इसीलिए हम ये TUTORIAL दे रहे हैं। तो ये हो गया NOISE GATE. अभी हम दूसरा पार्ट में आ रहा है। दूसरा पार्ट में आने के लिए हमको एक बात बोलना पड़ेगा। नॉर्मली जिसका पास प्रोसेसर, प्रोसेसर विंडोज, हाँ, वो CUBASE 10 का बारे में हम बोल रहे हैं, ठीक है। मान लीजिए आप लोग, आप लोग 10 यूज़ कर रहे हैं, कोई भी वर्जन 10 का आर्टिस्ट यूज़ कर रहा है, नहीं तो Cubase प्रो 10 यूज़ कर रहा है, कोई भी कंप्यूटर का जो आप लोग लैपटॉप में अगर यूज़ करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकता है, और डेस्कटॉप में भी यूज़ कर सकते हो। तो मिनिमम कॉन्फ़िगरेशन अच्छा चलने के लिए आई फाइव प्रोसेसर होना ज़रूरी है, आई फाइव होना ज़रूरी है, क्योंकि आई फाइव होने से नॉर्मली ये तो सिक्सटी फोर बीट है, सिक्सटी फोर बीट में आप लोग एक ट्रैक तो नहीं होगा, पंद्रह सोलह बीस ट्रैक भी हो सकता है, पचास ट्रैक भी हो सकता है। तो ट्रैक का ट्रैक का इंसर्ट में हम लोग जितना सारा इफेक्ट डालेंगे तो उतना ही हम लोगों को प्रोसेसर यूज़ होगा, मतलब उतना ही प्रोसेस में काम में लग जाएगा। और बहुत प्रो-, मतलब प्रोसेसर के यूजेस इतना हो जाएगा तो आप लोग ठीक से एक्सपोर्ट नहीं कर पाओगे, ठीक से काम नहीं कर पाओगे, प्रॉब्लम हो जाए, दिक्कत हो जाएगा। इसीलिए रिकमेंडेड जो है तो हमारा हिसाब से एट जी बी रैम और आई फाइव प्रोसेसर वो भी नाइन जनरेशन का होना चाहिए। और एस एस डी, हम जितना बार TUTORIAL दिया है हम एस एस डी के बारे में बोला है आप लोगों को, एस एस डी आप लोगों को लेना चाहिए। एस एस डी में क्या होता है, डेटा स्ट्रीमिंग जो होता है, डेटा स्ट्रीमिंग में बहुत ही काम में लगता है, ठीक है। हम लोग इंसर्ट में क्या क्या ले सकते हैं, इंसर्ट में हम लोग कुछ डायनेमिक इफेक्ट्स ही ले सकता है, स्टैटिक इफेक्ट्स लेंगे नहीं। मतलब डायनामिक्स का अंदर क्या क्या पड़ता है, इधर जो है compressor हो सकता है, लिमिटर हो सकता है, मैक्सिमाइजर हो सकता है, GATE हो सकता है, ट्यूब compressor हो सकता है, विंटेज compressor हो सकता है। तो ये ट्यूब compressor क्या है, विंटेज compressor क्या है, दोनों में फ़र्क क्या है, ये हम लोग बोलेंगे, compressor का पार्ट में बोलेंगे, तब भी हमें कंसेप्ट दे दे रहा है। बेसिकली ट्यूब compressor जो होता है पुराना, आप लोगों के पास अगर होगा तो, नहीं तो सर्च करके देखिए, पुराना जो रेडियो था तो उसमें वाल्व था, मतलब वाल्व उस टाइप का कुछ था, मतलब वाल्व टेक्नोलॉजी था। तो पुराना रिकॉर्ड प्लेयर जो होता है, पुराना रिकॉर्ड जो हम लोग बजाते हैं, और रिकॉर्ड का जो फ्रीक्वेंसी होता है 96,000 होता है। मतलब उसका जो बेसिकली उसका जो मटेरियल है, मटेरियल में 96, मतलब 96 के तक वो उसमें रिकॉर्ड आप लोग कर सकते हो, मतलब उसका गेन बहुत ही बढ़िया है। तो उसका कंसेप्ट बोलेंगे बाद में, क्योंकि क्या है 96 के में अगर हम लोग कोई कुछ एक्सपोर्ट करेंगे तो उसका जो क्वालिटी होगा बहुत ही अच्छा क्वालिटी होगा, और जब हम लोग रिकॉर्ड करेंगे तब भी हम लोगों को 96 के में ही रिकॉर्ड करना पड़ेगा। मतलब हम लोग जब प्रोजेक्ट सेटअप करते हैं, प्रोजेक्ट सेटअप में 48,000 करते हैं तो उस जगह पर 96,000 करना पड़ेगा, 96 के करना पड़ेगा। और आपका जो sound card है तो sound card भी 96 के सपोर्ट करना चाहिए, तभी काम होगा, नहीं तो काम नहीं होगा। और कंटेंट इतना बड़ा होगा, नॉर्मल हार्ड डिस्क से एसएसडी में सबसे बढ़िया इसका असर, मतलब सबसे बढ़िया काम होगा। नॉर्मल इसे नॉर्मल जो डिस्क होगा उसमें प्रोसेसिंग उतना अच्छा नहीं होगा, तो एसएसडी में अच्छा होगा। तो उसके बारे में बाद में करेंगे। तो ये, ये ट्यूब compressor वही होता है जो नॉर्मली ट्यूब टाइप का होता है। तो वो वही बात है, बेसिकली ट्यूब compressor होता है क्या, उसका अंदर वाल्व रहता है, तो उसका हिसाब से उसका जो फिल्टरिंग, मतलब उसका जो compressor का जो बेसिक बेसिक सिस्टम होता है उसका अंदर, मतलब डिजिटल टू एनालॉग ट्रांसफ़र बहुत अच्छा होता है। तो उसके बारे में हम बात करेंगे, बाद में बात करेंगे। तो आज दो, दो टिप्स, टिप्स ठीक नहीं, नहीं है एक्चुअली। क्या है, जितना इंसर्ट जाएगा उतना बिजी होगा, क्योंकि सभी ट्रैक में compressor होगा, सभी ट्रैक में थोड़ा सा लिमिटर होगा, नहीं तो मैक्सिमाइजर होगा। हम लोग करते हैं क्योंकि हम लोगों को देखना पड़ता है जो कितना अच्छा क्वालिटी हो रहा है। तो इसीलिए क्या है, ओनली डायनेमिक इफेक्ट जो होगा वही हम लोग दे सकते हैं। जैसे कि compressor आप लोग दे सकते हो, GATE देने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि GATE ऑलरेडी हम लोग कर दिया है, और इधर मैक्सिमाइजर हम लोग कर सकते हैं। अगर टेक, मतलब जो साउंड का टेक हुआ है वो अगर लो वॉल्यूम में हुआ है तो तब हम लोग कर सकते हैं, नहीं तो हमारा हिसाब से हम लोग इधर आ, मतलब ये जो ये जो वेव फॉर्म जो आप लोग देख रहे हैं, तो इस टाइप का अगर वेव फॉर्म में रिकॉर्डिंग होगा तो बहुत ही है, उसके लिए मैक्सिमाइजर मैक्सिमा लिमिटर करने का ज़रूरत नहीं है। आप लोग compressor कर सकते हो, थोड़ा सा कंप्रेस करके उसको ऐसा टाइप का बना सकते हो जैसे कि वो क्लैरिटी बहुत अच्छा होगा, उतना ज़्यादा वॉल्यूम भी नहीं होगा, उतना कम वॉल्यूम भी नहीं होगा, तो ऐसा करके कर सकते हो। और हम लोगों को देना चाहिए बेसिकली जो रिवर्ब और डिले और बाकी जितना सारा इफेक्ट्स होता है तो उसको हम लोग देंगे एक इफेक्ट्स चैनल का बेसिस में हम लोग देंगे। तो अगर रूम वर्क्स एसी हम लोगों को देना है तो एक ऐड कर लेते हैं इफेक्ट्स चैनल, तो उसका लेवलिंग हम लोग इधर से ठीक कर लेंगे, नहीं तो अगर नहीं ठीक करेंगे तो तब भी हम लोग इसको छोड़ सकते हैं, हम लोग ट्रैक से बना लेंगे। इधर दो audio ट्रैक है, ठीक है, हम इसमें ई बटन को प्रेस करके इसमें हम लोग इफेक्ट्स रूम वर्क्स दे देते हैं, इसको ऑन करके हमारा हिसाब से हम लोग इसको ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो एक लेने से ही आप लोगों को आ, बहुत सारा ट्रैक में आप लोग इसको दे सकते हो, इसको रूम वर्क्स दे सकते हो, इसको ऑन करके कम ज़्यादा करके हम लोग कर सकते हैं। मगर इसमें एक प्रॉब्लम भी है, अगर वोकल के लिए दूसरा टाइप का आप लोगों को कोई अगर इफेक्ट्स लगेगा, रिवर्ब लगेगा, एक्सटर्नल भी हो सकता है, इंटरनल भी हो सकता है, कोई भी वो अगर लगेगा तो दूसरा एक इफेक्ट्स ट्रैक लेना पड़ेगा, फिर दूसरा एक ऐड इफेक्ट्स ट्रैक करना पड़ेगा, करके दूसरा टाइप का कोई रिवर्ब आप लोग ले सकते हो। तो वो कोई वो वेव्स का भी रिवर्ब हो सकता है, नहीं तो दूसरा अलग से रिवर्टेबल का सोनिक सोनिक साउंड का हो सकता है। बहुत सारा अलग अलग रिवर्ब कंपनी है जो बंडल बनाते हैं, तो उसका उसका रिवर्ब आप लोग ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मगर अलग से आप लोगों को एक इफेक्ट्स चैनल लेना पड़ेगा। जितना इफेक्ट्स चैनल हम लोग यूज़ करेंगे उतना हम लोगों को सीपीयू यूजेस उतना कम होगा। तो वही बोल बोलना था, आ, हम लोग जब काम करेंगे तो आ, तब भी नॉर्मली हम लोगों को डायनामिक इफेक्ट्स और आ, जो स्टैटिक इफेक्ट्स दोनों को ऐसा करके स्टैटिक इफेक्ट जितना होगा तो हम लोग इफेक्ट्स चैनल से करेंगे और डायनामिक इफेक्ट्स हम लोग इंसर्ट में लेंगे। तो आप लोगों को मन में एक क्वेश्चन हो सकता है जो हम लोग इंसर्ट में क्यों हम लोग डायनामिक इफेक्ट्स भी सेंड में नहीं क्यों ले सकते हैं, तो ये इसका एक जवाब है, इसका इसके ऊपर हम बोल रहे हैं। बेसिकली क्या होता है, जब साउंड इधर से जाता है, साउंड मान लीजिए ये साउंड एक रेडी हुआ है, हम लोग क्या करते हैं, पहले एक compressor लगा देते हैं, एक compressor सी लिख देते हैं, ठीक है। उसके बाद ये हम लोग सेंड में लगा देते हैं एक रिवर्ब, मतलब compressor पहले इधर आएगा, इधर देखेगा GATE है, GATE होगा, नहीं तो इसका साथ साथ लिमिट हो, लिमिटर होगा, नहीं तो कोई कुछ भी होगा जो इक्वलाइज़र होगा। तो इक्वलाइज़र हम लोग इंसर्ट में दे सकता है, आ, क्योंकि ये जो प्लेटफॉर्म है, ये जो ये जो जगह है, इसको कैंसिल कर देते हैं। ये जो जगह है मिडिल का जो जगह है, इक्वलाइज़र जो जगह है, इधर से हम लोग इक्वलाइज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मगर साउंड जब आएगा, compressor होके जब आएगा, तो compressor का साथ वो साउंड मिक्स हो जाएगा। जैसे कि आ, कोई अगर इंसर्ट में हम लोग रिवर्ब डालेंगे तो क्या होगा, रिवर्ब audio का साथ ऐड हो जाएगा, उसके बाद EQ होगा, तो EQ का अंदर रिवर्ब और वोकल दोनों एक साथ ही होगा। जैसे कि हम थोड़ा सा कोशिश करते हैं आप लोगों को बोलने का, जो इधर जो साउंड आ रहा है compressor प्लस वोकल दोनों एक साथ आ रहा है, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करता है, रिवर्ब करता है, रिवर्ब को ऐड करता है। तो जब फाइनली निकल रहा है तब compressor plus reverb plus vocal is equal to final output, ये हो रहा है, ठीक है। तो इधर हम लोग EQ अगर करेंगे, पहले ही हम लोग इंसर्ट में EQ कर देंगे तो क्या है, हम लोगों को एग्जैक्ट वोकल क्या है, मतलब हम लोग जो टेक लिए हैं, जो माइक्रोफोन से टेक लिया है, उसका रिस्पॉन्स कैसा हुआ है हम लोगों को समझ में नहीं आएगा, क्योंकि ऑलरेडी EQ हो चुका है। इंसर्ट में अगर हम लोग EQ डालेंगे तो ऑलरेडी EQ हो जाएगा। EQ हो जाने के बाद हम लोग अगर उसको एडजस्ट करेंगे, उसका ऊपर अगर रिवर्ब लगाएंगे, नहीं तो कोरस लगाएंगे, नहीं तो डिले लगाएंगे, कोई भी लगाएंगे, तो उसमें क्या होगा, आप लोगों को ये सोचना पड़ेगा, वो डिले भी EQ हो रहा है, रिवर्ब भी EQ हो रहा है, तो इसलिए पहले सब काम कर लो, उसके बाद मतलब जब गाना रेडी हो रहा है उस टाइम में हम लोग compressor दे सकते हैं, मिडिल में हम लोग EQ करेंगे, क्योंकि compressor होके जो फिल्टर करने का बाद आपका पास जो साउंड आ रहा है एकदम EQ का माफिक, मतलब हम लोग EQ उसके ऊपर दे सकते हैं। तो EQ भी एक डायनेमिक प्रोसेस है, मतलब डायनामिक इफेक्ट्स आप लोग बोल सकते हो। तो उसके लिए क्या होता है, जब हम लोग कोई भी साउंड का साथ, कोई भी वोकल का साथ जब हम लोग आ, कोई रिवर्ब जोड़ देते हैं ना, वोकल प्लस रिवर्ब जब जोड़ देते हैं, इंसर्ट में जोड़ दिया, तो क्या होता है, वोकल का जो डेंसिटी था, मतलब आ, अगर वो ज़ीरो डीबी में बज रहा था तो वो माइनस टू हो जाएगा, मतलब थोड़ा कम हो जाएगा, क्योंकि रिवर्ब का जगह थोड़ा सा, मतलब वो वोकल का साथ मिक्स होके ऐसा टाइप का हो जाएगा, वो थोड़ा वोकल का जगह ले लेगा, मतलब वॉल्यूम कम हो जाता है। तो इसीलिए हम लोगों को ये सोच के देना चाहिए, क्या आगे देना चाहिए, क्या पीछे देना चाहिए, इसको ही, इसको ये जो प्रोसेस है इसको राउटिंग बोलता है इसको। बेसिकली ये राउटिंग हम लोगों को सोच समझ के करना चाहिए। और लास्ट का जो बात है वो बात है, बहुत सारे लोग तो ओरिजिनल वर्जन लिए हैं, ये Cubase 10 का लिए है, अपडेट होकर 10.5 भी हुआ है। तो जो जो लोग ओरिजिनल वर्जन लिए हैं उसके लिए हम बोल रहे हैं, बेसिकली वो लोग अपडेट कर सकते हैं, कोई भी वीएसटी को अपडेट कर सकते हैं। अपडेट करके वो वो लोग आ, मतलब बहुत सारा वीएसटी का साउंड मिल सकता है उस, उस लोगों को। और आपका पास अगर मैक है, विंडोज़ लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, तीनों है, तीनों में ही हम आप लोग Cubase लोड कर सकते हो, मगर जिसका साथ वो डोंगल लगा हुआ रहेगा उस मशीन में ही चलेगा वो। कोई भी मतलब डोंगल इधर मेन फैक्टर है, डोंगल अगर इसमें चलेगा तो ये इसमें लगा हुआ होगा तो ये चलेगा, ये नहीं चलेगा, ये नहीं चलेगा, क्योंकि डोंगल नहीं है। क्योंकि डोंगल चेक करता है, हर टाइम चेक करता है, 20 सेकेंड, पचास सेकेंड, एक मिनट का अंदर अंदर वो चेक करता है डोंगल है कि नहीं है। तो इसके लिए क्या है, मतलब जो लोगों ने विंडोज़ वर्जन लिए हैं उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्टेनबर्ग से मेल करने करने के बाद ही वो लोग मेल में आपका मैक वर्जन भी दे देगा, मतलब मैक वर्जन डाउनलोडेबल जो वर्जन होता है वो दे देगा। तो जिसका पास मैक का लैपटॉप है तो वो मैक में डोंगल लगा के वो डाउनलोड कर सकता है, डाउनलोड करके अपडेट भी कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मतलब हमारा बोलने का यही ये है मकसद है, बेसिकली आप लोग दो, जिसका पास दो लैपटॉप है तो दो लैपटॉप में ही आप लोग अपडेट करके रख सकते हो। कोई भी प्रॉब्लम से अगर एक लैपटॉप का हार्ड डिस्क ख़राब हो गया, नहीं तो रैम ख़राब हो गया, तो दूसरा लैपटॉप से आप लोग काम कर सकते हो। तो यही बोलने का था। तो हम लोग इस इसका ऊपर थोड़ा सा और डिटेल्स में जाएंगे। डिटेल्स में जाएंगे मतलब इसका जो राउटिंग है, इसका कैसे राउटिंग करता है और इसका कौन सा कौन सा जगह हम लोगों को देखना चाहिए, उसका ऊपर हम लोग डिटेल्स में जाएंगे। और compressor का ऊपर और रिसेंटली हम एक देना चाहते हैं बेस्ट फाइव और बेस्ट सिक्स जो sound card हम लोगों को क्या लेना चाहिए। जो देखिए माइक्रोफोन के ऊपर दे दिया है, हेडफोन के ऊपर दे दिया, सॉरी माइक्रोफोन के ऊपर पहले दिया था, हेडफोन के ऊपर दिया है, और आप लोगों को स्पीकर के बारे में भी बोला है, स्पीकर के ऊपर ऊपर भी दिया है top six speaker for studio mixing mastering, तो उसका ऊपर दे दिया है। और हम देखते हैं, आज नहीं तो कल हम कोशिश करते हैं आप लोगों को टॉप फाइव टॉप सिक्स जो sound card होता है तो उसका बारे में हम बोलेंगे। Thank you दोस्तों। और थोड़ा थोड़ा साउंड का प्रॉब्लम हो रहा है, हम बहुत सारा लोग ने बोल बोल रहा है बेसिकली एक्चुअली वो थोड़ा आप लोग थोड़ा कंसीडर कर लीजिए, क्योंकि हमारा स्टूडियो भी अभी बंद है तो उधर हम कर नहीं पा रहे, घर से कर रहे हैं, तो इसीलिए हम माफ़ी चाह लेते हैं। आप और आप लोग काम करिए, अच्छा करके काम करिए। हम अगर एक कान में सुनाई दे रहा है तो ठीक है, वो थोड़ा कंसीडर कर लीजिए। तो उसके बाद हम देखते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट जब हो जाएगा तो उस टाइम में हम इसको रेक्टिफाई कर लेंगे। और बहुत ही जल्दी हमारा training भी, पर्सनल training भी चालू हो जाएगा। जून महीना से हम चालू करने का करने, करने के लिए सोचा है, तो उसके बारे में भी हम डिटेल बोल देंगे। जब हम रेडी हो जाएंगे तब हम डिटेल बोल देंगे क्या तरीका है, क्या प्रोसेस है। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video.